हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग और OP CLAN के मेंबर्स कैसे हैं आप सबसे? आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NIOS के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स हैं और उनको डाउनलोड कैसे करना है। ठीक है, देखो काफ़ी सारे बच्चों को ना डाउनलोड करने में दिक्कत आती है कि डाउनलोड कैसे करते हैं। आज वो देख लेंगे, अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हैं, टैबलेट यूज़ कर रहे हैं या फिर अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं, उसके सारे तरीके आज देख लेंगे। ठीक है, दूसरा हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स। 10 ब्लॉक्स हैं, अंधा तैयारी करोगे, जाओगे स्टार्टिंग से पढ़ना स्टार्ट करोगे, टाइम वेस्ट वाली बात है। स्पेसिफिक होना अपनी तैयारी में कि मुझे पहले ये करना है, दूसरा ये, ये बहुत चीज़ें बहुत ज़रूरी हो जाती है एक टाइम पे, और वो टाइम है अभी। ठीक है, तो 501 से लेके 510 तक हम इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स के बारे में बात करेंगे, उनका सीक्वेंस बात करेंगे, कैसे कैसे कहाँ से आपको पहले कौन सा ब्लॉक करना है, सेकंड कौन सा करना है, थर्ड, ऐसे सीक्वेंस में बात करेंगे। ठीक है, तो ये आज की मेन की दो बातें रहने वाली हैं और उसके बाद आगे जो क्लासेस आने वाली हैं उसके बारे में लास्ट में बात करेंगे। ठीक है, चलो भाई प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है NIOS Books, NIOS Books। ठीक है, वहां पे आके आपको ये वाला जो एप्लीकेशन है पर्पल कलर का, ये मिल जाएगा। इसका लिंक में सीधा आपको Telegram Channel में मिल जाएगा। टेलीग्राम पे जाके आपको सीधा लिंक क्लिक करना है, आपको इंस्टॉल करना है सीधा। ठीक है, इसको ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद secondary courses, senior secondary, senior secondary courses English, नीचे आ जाएगा डीएलएड में, ये आ गया डीएलएड। ठीक है, इस पर क्लिक कर देना है। इसमें नेक्स्ट फर्स्ट में ही DElEd study material Hindi English ये आ जाएगा, आपको क्लिक करना है। फिर 501, 502, 503 ये सारे आ जाएंगे 510 तक। ठीक है, ये उनके लिए है जिनके पास जो मोबाइल में पढ़ना चाहते हैं या फिर टैबलेट में। और एक बात और कि जो NIOS की बुक्स हैं वो ऑफलाइन किसी भी शॉप पे अवेलेबल नहीं होती। अगर आपको खुद से चाहिए तो खुद से आपको प्रिंट आउट करवाना पड़ेगा। ठीक है, और प्रिंट आउट करना करवाना भाई एक तरह का कॉस्टली फैक्टर हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही बड़ी बड़ी किताबें हैं, है ना। तो अगर आप किसी की जानकारी या फिर जो भी बल्क में प्रिंटिंग करता है वहाँ से जाके करवा सकते हो, वहाँ पे आपकी मतलब मॉडरेट कॉस्ट में प्रिंट हो जाएगी। ठीक है, तो ये उनके लिए था भाई जिसको टैबलेट में काम है या फिर मोबाइल में काम है, कैसे डाउनलोड करनी है, और उसको आप सीधा ओपन कर सकते हो, ओपन करके यूज़ कर सकते हो। ठीक है, अब आते हैं उसके लिए जिनको लैपटॉप में खोलना। लैपटॉप के लिए भाई एक वेबसाइट का लिंक सीधा डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, नहीं तो वो Telegram Channel पे जरूर मिल जाएगा। Telegram Channel पे ज्वाइन कर लेना OP CLAN का। ठीक है, और OP CLAN के जो मेंबर्स हैं उनके जुड़ जाना। अगर आपको अब OP CLAN का मेंबर बनना, सब्सक्राइब कर लेना। ठीक है, तो आपको जो लिंक है वो आपको मिल जाएगा Telegram Channel पे। वहाँ पे जाके आपको सीधी वेबसाइट खुल जाएगी हिंदी और इंग्लिश वाली। हिंदी में चाहिए हिंदी में डाउनलोड कर लेना, इंग्लिश में चाहिए इंग्लिश में डाउनलोड कर लेना। ठीक है, दोनों बात क्लियर, डाउनलोड कैसे करनी है। दूसरी बात अब कि ऐसे तो नहीं है यार कि अब हमें अंधा तैयारी करनी है, 10 ब्लॉक्स हैं, पढ़ना स्टार्ट कर दिए स्टार्टिंग से और लगातार हम पढ़ते जा रहे हैं और अगर आप सोच रहे हो कि हाँ एफिशिएंसी बनेगी मेरी, उसमें नहीं बनेगी भाई, दस ब्लॉक्स में एफिशिएंसी नहीं बनेगी। आपको ऐसे ब्लॉक सेलेक्ट करने पड़ेंगे जिनमें आपकी एफिशिएंसी ज़रूरी है। जब स्टार्टिंग में पढ़ना स्टार्ट करेंगे थोड़ा सा आपका इंटरेस्ट भी रहेगा, है ना, तो आपको स्टार्टिंग में मोस्ट इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स सेलेक्ट करने हैं ताकि आपकी एफिशिएंसी अच्छी रहे। और एक बात और कि इनको अगर आप सोच रहे हो एक बार पढ़ने से काम चल जाएगा, नहीं चलेगा, एटलीस्ट दो बार पढ़ना पड़ेगा। एक बार में तो आपको बस एक बेसिक आइडिया लगेगा, दूसरी बार में दिखेंगे क्वेश्चन कि हाँ भाई प्रीवियस ईयर में यहाँ से क्वेश्चन ये उठ के आया है। क्लियर बात। अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स कौन कौन से हैं। देखो 501 है एलिमेंट्री एजुकेशन इंडिया, मतलब एक रेट्रोस्पेक्टिव, रेट्रोस्पेक्टिव व्यू है, हिस्ट्री मतलब बेसिकली कैसे कैसे एजुकेशन स्टार्ट हुई वो 501 वाला। 502 pedagogic process in elementary education, 503 language कैसे सीखना है, चौ-, पाँच सौ चार मैथ्स लर्निंग मैथ्स, 505 लर्निंग ईवीएस, 506 understanding children in inclusive context, 507 community in elementary education, 508 learning art and health physical, 509 learning assisted upper primary और 510 लर्निंग साइंस। ठीक है, तो ये 10 ब्लॉक्स हैं। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट ब्लॉक्स की, जो आपको करने बहुत ज़रूरी है। करने सारे ही हैं, पर एक वो होता है ना order, ascending order, descending order की based on upon their powers, किस किस क्या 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 पावर्स हैं। ठीक है, वो देखो सबसे पहले 502 करनी है। 502, 502 में कुल मिला के, 502 में कुल मिला के 4 ब्लॉक्स हैं। ठीक है, ढंग से करनी है 502। ये हैं जो बिल्कुल आपको इसमें से तो कुछ छूटना नहीं चाहिए, वो है ये ब्लॉक्स। ठीक है, 502 करनी है जिसमें कि 4 ब्लॉक्स हैं। उसके बाद 502 के बाद सीधा जंप करके आना है 506 पे, understanding children in inclusive context, इसको करना है, इसको भी पूरा ध्यान से करना है। ये जो तीन किताबें बता रहा हूँ ना, 502 और 506 में आपकी 4 ब्लॉक्स हैं, 506 में भी आपके 4 ब्लॉक्स हैं। उसके बाद 507 कम्युनिटी एंड एलिमेंट्री एजुकेशन, इसमें आपके 3 ब्लॉक्स हैं। जो ये तीन किताबें हैं ना, 502, 506, 507, इनको तो आपको किसी भी हाल में हल्के में नहीं पढ़ना है, बिल्कुल ही फोकस तरीके से हर एक लाइन पढ़नी है और पता होनी चाहिए। ठीक है, पढ़ने का तरीका मैं कुछ दिन में आपको एक वीडियो बना के दिखा दूंगा, पढ़ने का तरीका क्या हो सकता है। ठीक है, तो उसके लिए आप चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। क्लियर बात। चलो 502 होगी, 506 होगी, 507 होगी, ये तीन तो आपको करनी करनी है। उसके बाद आ जाओ आप, अ, सब्जेक्ट्स वालों पे। लर्निंग लैंग्वेज 503, लर्निंग मैथ 504, लर्निंग ईवीएस 505, लर्निंग एसएसटी 509 और लर्निंग साइंस 510। ये पांच किताबें उसके बाद करनी है।
क्लियर बात? पहले 502, 506, 507, फिर 5 सब्जेक्ट वाली जो बची वो करनी है। उसके बाद आना है आपको 501 पे, लास्ट में आना है 501 पे। 501 में से सवाल आते हैं, पर 501 मुझे बोरिंग लगती थी, ठीक है, तो मैंने लास्ट में करी थी। आपको अगर स्टार्टिंग में अगर आपने 502, 506, 507 आपने कर ली ना, तो एक बार 501 को खोल के देख लेना। अगर आपको लगता है कि हाँ आप पढ़ पाओगे तो ज़रूर पढ़ लेना। उसके बाद 501 आप कर लोगे, चलो। और 508, 508 में पढ़ने की चीज़ें बहुत कम हैं, बस ऊपर ऊपर से एक बार देख लेना। लाइक उसमें पेंटिंग्स दी हुई है, आर्ट एंड कल्चर दिया हुआ है, योगा दी हुई है जो कि पिछली बार आई थी, है ना, योगा के जो फॉर्म्स दी हुई हैं, वो सारी चीज़ें, ठीक है। 508 तो प्रोसेस क्लियर हुआ कैसे कैसे क्या चैप्टर्स करने हैं। जब आप ये पढ़ोगे आपको लगेगा यार क्या बोरिंग चीज़ पढ़ रहा हूँ मैं, ठीक है, आपको ज़रूर लगेगा, पर आपके पास एक स्ट्रॉन्ग विजन होना चाहिए DSSB PRT को क्लियर करने का, है ना। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार मैं इतना कॉम्पिटेंट नहीं हूँ DSSB PRT clear करने के, तो ऐसा नहीं हो भाई, आप सारे के सारे कॉम्पिटेंट हो और कुछ भी नहीं चाहिए क्लियर करने के लिए एग्जाम। एक तो होता है, एक तो slow and steady wins the race, एक होता है fast and consistent. Slow and steady जीतेगा रेस, रेस जीतेगा, बट फास्ट एंड कंसिस्टेंट रहेगा ना, वो हमेशा स्लो एंड स्टडी वाले को बीट कर देगा, ठीक है। फास्ट अभी आपको जैसे जो आपके सब्जेक्ट्स तेज है उसमें आपको फास्ट चलो, लाइक जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके सामने उनको करते चलो फटाफट। जो आपके सब्जेक्ट्स वीक है, लाइक मेरी उस टाइम पे पेडागोजी ज़ीरो थी, मैं उस टाइम उसमें स्लो चला, और उसके बाद जब एक बार मेरी होगी फिर मैं फास्ट एंड कंसिस्टेंट हो गया, समझ रहे हो। तो अभी जब आपको स्टार्टिंग में पढ़ोगे बोरियत लग सकती है, पहले चैप्टर पे आपको लगेगा यार छोड़ दूं मैं, कहीं से क्लास ले लूं, कहीं से कोर्स ले लूं, नहीं चलेगा उससे काम, क्योंकि जो अभी फिलहाल कोर्सेज हैं मार्केट में जिस टाइम मैंने तैयारी करती वो they are not up to the mark, कि लेवल नहीं है वो, ठीक है, किसका, DSSB PRT वाला, ठीक है। तो भाई अपनी इसकी DSSB PRT की तैयारी स्टार्ट कर दो, और खासकर OP CLAN वाले मेंबर्स तो उन्होंने स्टार्ट कर चुकी है, है ना। और जो क्लासेस भाई रुक गई थी वो आ जाएंगी भाई, क्लासेस इसलिए रुक गई थी, अब मैंने दूसरी वीडियो डाली तो कुछ उसमें ज़्यादा रिस्पॉन्स मुझे दिखा नहीं, मैं कह रहा फिर बच्चे देखना ही नहीं चाह रहे तो फिर फ़ायदा क्या डालने का, समझ रहे हो, तो इसलिए रुक गई थी, बाकी फिर से स्टार्ट कर देंगे। और ठीक है, अब NIOS की जो क्लास है, अभी हम सोच रहे हैं कि NIOS की क्लास स्टार्ट कर दें, सोच रहे हैं अभी, ठीक है। तो देखते हैं अगर जो भी आपके लिए अच्छा कर पाएँ। बाकी ऑल द बेस्ट सभी को अपनी तैयारी के लिए। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। और जो भी भाई किसी भी टॉपिक में कोई प्रॉब्लम हो ना, खासकर DSSB PRT के लिए, ठीक है, तो कमेंट कर दिया करो, रिप्लाई मिल जाएगा। और नहीं मिला तो भाई telegram पे मैसेज कर दिया करो, वहाँ तो मिल ही जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। और OP CLAN वाले मेंबर्स तो अब की बार तोड़ देंगे, ठीक है। चलिए आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम।